Vidyashri Academy में आप सभी का स्वागत है। हम Orgnisation की सीरीज़ पढ़ रहे थे, तो आज हम पढ़ने वाले हैं विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, University Grant Commission UGC. UGC की स्थापना कब हुई थी? 28 दिसंबर 1953। 28 दिसंबर 1953 UGC की स्थापना हुई थी। और जब इसकी स्थापना हुई थी तब मौलाना, तत्कालीन शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी, इसके इन्होंने ही सबसे पहले UGC की स्थापना के लिए रिकमेंडेशन दी थी। और UGC के जो प्रथम अध्यक्ष थे वो थे शांति स्वरूप भटनागर जी। शांति स्वरूप भटनागर जी UGC के प्रथम अध्यक्ष थे, यह भी पूछा जा सकता है। और जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं उनका नाम क्या है? जगदीश कुमार। जगदीश कुमार जी वर्तमान में UGC के हेड हैं। UGC का ध्येय वाक्य है सा विद्या विमुक्तये। यह क्वेश्चन भी पूछा गया है एक एग्जाम में कि सा विद्या विमुक्तये किस संगठन का ध्येय वाक्य है। तो हमें याद रखना है कि UGC का ध्येय वाक्य है सा विद्या विमुक्तये। 1956 में औपचारिक UGC एक्ट 1956 में संविधिक निकाय के रूप में स्थापना हुई थी। अब ये संविधिक निकाय, क्योंकि यह एक्ट 1956 में एक्ट पास करके बना है, इसलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं? संविधिक निकाय, ना कि संवैधानिक निकाय। अब संविधिक निकाय और संवैधानिक निकाय क्या है? संवैधानिक निकाय जिसका संविधान में वर्णन है। फॉर एग्जाम्पल हम देखें कि जैसे कि कैग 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 148 में बताया गया है, भाग पाँच में कैग आता है, तो यह क्या है? एक संवैधानिक निकाय है। लेकिन संविधान संविधिक निकाय मीन्स कि इसको एक्ट पास करके लाया गया है तो वह संविधिक निकाय होगा। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके छह क्षेत्रीय कार्यालय हैं। यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको। फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन दे सकते हैं कि इनमें से किस स्थान पर UGC का मुख्यालय नहीं है। आपको वो चार चार ऑब्जेक्टिव कुछ भी दे देगा, तो हमें याद रखना है कि पुणे, भोपाल, कोलकाता, हैदराबाद, गुवाहाटी, बेंगलुरु, छह जगह पर रीजनल सेंटर है UGC के। कौन कौन से? पुणे, भोपाल, कोलकाता, हैदराबाद, गुवाहाटी और बेंगलुरु। अब UGC के उद्देश्य क्या क्या हैं? तो UGC विश्वविद्यालय में शिक्षण, परीक्षा, अनुसंधान मानकों का समन्वय, रखरखाव करना, और जो भी चूंकि इसका नाम ही है, इसका नाम है U UGC, UGC means University Grant Commission. Grant मतलब जो अनुदान मिलते हैं, मीन्स जो वित्तीय अनुदान मिलता है, जो पैसा मिलता है यूनिवर्सिटी के लिए, कोई भी कार्य आयोजित कराने के लिए, रिसर्च वर्क के लिए, तो वो सब पैसा UGC प्रदान करता है। कार्य कार्य शिक्षण, परीक्षण, शोध मानकों का निर्धारण करना, केंद्र सरकार और राज्य सरकार व उच्च स्तरीय शिक्षा के बीच में UGC एक मीडिएटर की तरह काम करता है। अब थोड़ा हम इसके इतिहास के बारे में जानते हैं कि UGC कैसे कैसे बना। तो 1944 में सार्जेंट कमीशन ने राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली तैयार करने की बात की गई।
नाइन नाइनटीन फोर्टी फोर में सार्जेंट आयोग आया था तो उन्होंने राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली तैयार करने की बात की गई और इसी प्रणाली के तहत 1945 में तीन यूनिवर्सिटी दिल्ली, बनारस और अलीगढ़ विश्वविद्यालय का जो कार्य है वह इस शिक्षा प्रणाली के तहत देखा जाने लगा। फिर 1948 में डॉक्टर राधाकृष्णन जी की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना की गई। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना 1948 में डॉक्टर राधाकृष्णन जी की अध्यक्षता में आयोग की स्थापना की गई। लेकिन UGC की स्थापना तो 1956 में ही हुई है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। अब UGC कुछ कार्यक्रम चला रही है, जैसे कि जो पहला कार्यक्रम है रूसा। रूसा का फुल फॉर्म सबसे पहले तो हमें याद होना चाहिए, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। और पिछड़े क्षेत्रों में तीन सौ चौहत्तर स्नातक कॉलेज UGC बनाएगा और कौशल विकास केंद्र, कुछ कौशल केंद्र स्किल सेंटर खोले जा रहे हैं जो शिक्षा को बढ़ावा देंगे। इस तरीके से UGC के बारे में एक ये एक ब्रीफ में जानकारी थी। I hope आप इसको एक दो बार पढ़ेंगे तो ये याद हो जाएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको मेंस में भी पूछ सकता है और प्रीलिम्स में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो एक बार फिर से देखते हैं, UGC University Grant Commission स्थापना कब हुई थी? 28 दिसंबर 1953 में। इसका जो वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं वह जगदीश कुमार, साविध्याय विमुक्त इसका ध्येय वाक्य है और हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है और छः इसके रीजनल सेंटर हैं। इसके कार्य तो वही है कि विश्वविद्यालय में शिक्षण प्रशिक्षण और वित्तीय सहयोग प्रदान करना। सार्जेंट आयोग आया फिर 1944, 1945 में दिल्ली, बनारस, अलीगढ़ विश्वविद्यालय प्राथमिक रूप से कार्य देखे गए। 1948 में शिक्षा आयोग और डॉक्टर राधाकृष्णन की अध्यक्षता में। तो इतना, इतने पॉइंट्स हमें याद होने ही चाहिए। Thank you so much. Please like, subscribe and comments.